नमस्कार विदाई समारों में भावख हो गए उप्राष्ट पती वेंकया नाइडू पोचने लगे आसू रज्यसबा के सभापती एम वेंकया नाइडू को सोमवार को विदाई दी गई इस दोरान पीएम मोदी और विपक्ष के नेता मलीकार जुन खडगे समें तमाम नेताओं ने विदाई भाषन दिया इस दोरान वेंकया नाइडू काफी भावख हो गए और रोने लगे जिसके बाद उन्होंने अपनी आसू पोचे और खूद को संभाला इतना ही नहीं सभापती वेंकया नाइडू की विदाई पर पीएम मोदी ने भी काफी भावुक विदाई दे कर उनकी सरहाना की प्रदान मंद्री ने कहा कि वह देश के एक एसे उपराश्टपती है जिन्होंने अपनी सभी भुमिकाओं में हमेशा युवावों के लिए काम किया और सदन में भी हमेशा युवा सांसदों को आगे बढ़ाया और उन्हें प्रोच्साहन दिया उन्होंने कहा कि आपने देश के लिए और सदन के लिए जो कुछ किया है उसका रून स्विकार करते हुए आपको भविश्य के लिए बहुत शुब कामनाई देता हूँ बता दे कि देश के उपराश्टपती और राच्यसभा के सभापती इम्विकाया नाइडू 10 अगस को अपना पत छोड़ रहे है तन्यवाद